नमस्ते recording club में आरसी संदीप हाजिर हूँ आज the story of recording club part 180 लेकर के। लगभग डेढ़ महीने के बाद तीन नवंबर को आखिरी मैंने स्टोरी के लिए ऑडियो रिकॉर्ड किया था और आज है तेरह दिसंबर 2021 और मंडे का दिन है। बहुत कोशिश करते हैं दोस्तों कि रूटीन बनाएँ, टाइम टेबल बनाएँ, कुछ करें, लेकिन पता नहीं कई चीज़ें छूट ही जाती हैं फिर भी। बहरहाल इस बार तो मैंने ये कमिटमेंट किया है कि मैं चीज़ों को पेंडिंग नहीं रखूँगा। जो हो सके उतने काम समय पर समाप्त करूँगा। देखते हैं उसमें कहाँ तक सफलता मिलती है। और ये स्टोरी भी उसी श्रृंखला का ही एक हिस्सा है, ताकि आने वाले समय में इस तरह की कोई गलती ना हो और सारे काम समयबद्ध तरीके से हों। अब देखते हैं कब तक, कहाँ तक, कैसे ये सब संभव हो पाता है। बहरहाल बात चल रही थी आ, हमारी ट्रस्ट के निर्माण को लेकर के, और उस बीच में प्रतीक भाई की शादी बीच में आ गई सात फरवरी 2018। वैसे 2018 में बड़ी ही घटनाएँ हुई, वो भी आगे आएंगी। बहुत कुछ नया हुआ और अक्सर कई सारी बातें ऐसी हैं जो रह रह करके याद आती हैं। खैर, लेकिन प्रतीक भाई की शादी के लिए मैंने कहा था कि वो कहानी भी आपको थोड़ी सी सुनाता चलूं। प्रतीक भाई ने इनवाइट तो किया ही था, करना भी था, और छः फरवरी को हम सबको जाना था 2018। 6 फरवरी को क्या हो सकता है, आ, मेरे ख्याल में मंगलवार रहा होगा, पता नहीं। तो शाम को तकरीबन हम लोग पहुँचे छः बजे। अली को भी जाना था और मुझे, मतलब मैं, अर्पण जी और और भी कोई होगा तो याद तो नहीं आ रहा, लेकिन वहाँ से सूर्य सर, शरद भाई, ये सब, शायद सात फरवरी की बात है। देर रात की शादी थी तो सात फरवरी को हम सबको जाना था और ये सात फरवरी की ही बात है। शाम को हम लोग पहुँचे लगभग छः साढ़े छः बजे। तो जहाँ पर शादी की व्यवस्थाएं थी वहाँ पहुँचे, बड़ी ही अच्छी व्यवस्थाएं थी और काफ़ी एंजॉय किया प्रतीक भाई की शादी में। और आखिरकार रात होते होते दस ग्यारह बजते बजते सब लोग चले गए। फिर बचे आखिरकार मैं और शरद भाई। और सुबह चार बजे तक शादी की प्रति सारी प्रक्रियाएँ, रस्में जो हैं वो चलती रहीं, लेकिन लगातार हम दोनों प्रतीक भाई के साथ बने रहे। और <laughs> इंटरेस्टिंग ये है कि चार बजे फ्री होने के बाद साढ़े चार, पाँच बजे पता नहीं हम सोए होंगे और बड़ी मुश्किल से सुबह आठ, साढ़े आठ बजे वापस उठना भी पड़ा, क्योंकि आठ फरवरी का जो दिन मुकर्रर था वो ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन के लिए था। आपको बताया था मैंने ट्रस्ट, पारस चैरिटेबल ट्रस्ट के नाम से हम लोगों को रजिस्टर करवाना था और उसके पहले की सारी प्रक्रियाएँ हो गई थी। सीए साहब, बड़े महान चौधरी साहब, और अब जाना था शरद भाई को भी कहीं काम से, बहुत सारे काम करने थे, लेकिन फिर भी जैसा जैसा सीए साहब ने कहा वैसा वैसा हम सबको करना था। लगभग दस ग्यारह बजे के आसपास वहाँ हम ऑफिस पहुँच गए। अब देखिए बदमाशी की बात यह कि आप बीस हज़ार रुपये ले रहे हो। अब छोटी छोटी बातों के लिए उन्होंने हमको परेशान कर दिया। गवाह भी आपको लाना पड़ेगा वो किसी चीज़ के लिए, कोई विटनेस के लिए। तो शरद भाई का एक मित्र हैं सुरेश चौधरी जी, उनको शरद भाई ने बुलवाया, वो भी हैंडीकैप्ड है, तो बड़ी दूर से बड़ी मुश्किल से उस दिन के लिए सुरेश भाई आए और मैं भूल नहीं सकता, मतलब याद रखता हूँ इस बात को। तो जो हमारे चौधरी साहब थे, अब उनकी बदमाशी देखो, सीए साहब ने वहाँ पर उस ऑफिस में अपना कोई बंदा बिठा रखा था, उसके थ्रू सारा काम हो रहा है, वो खुद नहीं आए एक बार भी। फिर वहाँ पर साइन वाइन के लिए और काफ़ी मतलब हमें चार पाँच घंटे परेशान होना पड़ा, जबकि हम शुरू से हमने यही कहा था भाई कि तुम पेमेंट ले रहे हो तो सारा काम करवा के देना, और उसने कमिटमेंट भी यही किया था कि हाँ हम करवा करके देंगे, लेकिन जो कहा था वो किया नहीं और जो किया वो सही नहीं। ये वाली कहानी बिल्कुल आ, मतलब बात जो है एकदम पूरी तरह से सही बैठती है इस मामले में कम से कम। सब ट्रस्ट की जो भी प्रक्रियाएँ थी वो पूरी हुई। प्रतीक भाई के वहाँ से तो आ, कुछ करवा नहीं सकते थे उस समय तो कम से कम, क्योंकि वो तो खुद ही शादी के फंक्शन में बिज़ी थे और आ, मुझे और शरद भाई पूरे टाइम पे साथ में थे बराबर। तो शरद भाई के घर का एड्रेस वगैरह था और ट्रस्ट में जो साइन वाइन लेने थे वो पहले ही ले लिवा लिए थे वहाँ पर। तो केवल और केवल मात्र एक तरह से देखा जाए तो मैं ही था। जो भी पेमेंट था वो करना था, वो किया। और उन्होंने कहा कि हाँ भाई, अब साइन वाइन हो जाएँगे और दो चार दिन में हम ये फ़ाइल आप तक पहुँचा देंगे। इसकी ट्रस्ट की जो भी फ़ाइल है वो कुछ पेमेंट बाकी था, पाँच एक हज़ार रुपये। तो सीए साहब ने फिर ये बहाना लगाया कि हम जो है आप वहाँ से पेमेंट दे देना और वहाँ से ऑफ़िस से फ़ाइल ले लेना। तो हुआ भी ऐसा ही, पाँच सात दिन बाद मैं मैं एक्चुअली बहुत दुखी होता हूँ जब भी ये घटना सुनाता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि ये जो इस ट्रस्ट की कहानी है उसका जो है ज़िक्र यहीं पर कर दिया जाए। तो हुआ ये कि उनको पेमेंट करने के बाद फ़ाइल भी मिल गई, लेकिन हमारा किसी का ध्यान फिर भी नहीं गया। अब एक महीना निकल गया, दो महीने निकल गए। सोचा कि भाई अब जब ट्रस्ट रजिस्टर्ड हो गया है तो इसका सर्टिफिकेट कहाँ है? उस बंदे से कहा तो कहता नहीं, सर्टिफिकेट के लिए तो कुछ और करना पड़ता है और उसके लिए पचास साठ हज़ार रुपये का और खर्चा आता है। आप तो ये जो ट्रस्ट की डीड है इसी से काम चलाना, यही आपके लिए सर्टिफिकेट का काम करेगा। ठीक है साहब, लेकिन सर्टिफिकेट का कहीं आता पता नहीं। उसके बाद में जब उससे ये बात हुई थी, जब शुरू में हमने ट्रस्ट के लिए सारी बातें की थी, तो उसने यह एक वादा ये भी किया था या एक बात कही थी कि कहीं भी आप इसमें बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं। चलो भाई, हमने थोड़ी महानता दिखाई और ट्रस्ट तो रजिस्टर करवा लिया जयपुर में, जबकि यही हमारी पहली गलती थी, सबसे पहली गलती तो यही थी। चलो ये हो गया, लेकिन अब ज़रूरत थी बैंक अकाउंट खुलवाने की। आप मानेंगे नहीं दोस्तों, अप्रैल महीने से 2018 में हमने कोशिश शुरू की, लेकिन यहाँ पर अजमेर में जितने भी बैंक में हम जाते, सबने कहा ये तो आपका रजिस्ट्रेशन कहाँ से है साहब? जयपुर से है, चलिए जाइए जयपुर में बात कीजिए। करते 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 मतलब दो महीने परेशान होने के बाद भी अजमेर में कहीं भी अकाउंट नहीं खुला। और जब अजमेर में अकाउंट नहीं खुला, आखिरकार थक हार के फिर करना क्या था? वही करना था जो शायद होना लिखा था। उसके बाद में भाई साहब ये बात है, हो सकता है मतलब जून जुलाई की बात रही हो 2018 की। जयपुर में एयू बैंक में है पीयूष भाई, जिनको हम हमारा ही कार्यक्रम में भी इनवाइट कर चुके हैं, आपने सुना होगा। पीयूष भाई से जब बात हुई तो उन्होंने कहा यार मैं खुलवा दूँगा अकाउंट तो, और ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग आप लोग कहीं से भी करना, कोई दिक्कत नहीं है, चलो यहाँ भी ठीक है। जब जयपुर गए एक बार उनसे मिलना हुआ तो पीयूष भाई ने सारी व्यवस्थाएँ भी करवा दी, संबंधित व्यक्ति से बात भी करवा दी, संबंधित व्यक्ति आ भी गया, उसने सारा पेपर वर्क भी तैयार कर दिया, लेकिन यहाँ पर लगभग पाँच छः महीने के बाद में ट्रस्ट के ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कब हुआ था? फरवरी में। लेकिन पाँच छः महीने बाद भाई साहब जाकर के जो बात अब मैं कहने जा रहा हूँ, जो सबसे ज़्यादा मुझे आखिरी, सबसे ज़्यादा जिसने परेशान किया, वो ये कि आपके ट्रस्ट में तो स्पेलिंग ही गलत है। क्या स्पेलिंग है? पारस, ठीक है P A R A S trust भी ठीक है T A R U S T लेकिन जो चैरिटेबल की स्पेलिंग है, वो आप देखिए बड़े ही प्रोफेशनल सी ए इतना आपने बीस हज़ार रुपये का लगभग पेमेंट लिया और चैरिटेबल की स्पेलिंग तक नहीं आती आपको। C H A R I होता है चैरिटेबल में और उन्होंने क्या कर रखा था? C H E R I बताइए अब आप। अब यहाँ पर मामला ये फंसा कि उन्होंने कहा जिस नाम से आपका रजिस्ट्रेशन है, बैंक भी उसी नाम से अकाउंट खोल के देगा आपको तो। जब ये सुनना था तो मुझे दोस्तों पहली बार बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और गुस्सा किसी और पर नहीं, अपने आप पर ही आया। हर चीज़ को मेरी एक आदत रही है कि मैं बहुत ही नाप तोल करके पचास बार कम से कम जब मैं खुद सेटिस्फाइड होता हूँ उसके बाद ही आगे बढ़ता हूँ। चाहे मुझे कितने ही एक्सपेरिमेंट करने पड़े, कितने ही प्रयोग करने पड़े, लेकिन मैंने कहा यार ये गलती कैसे कर दी। लेकिन अब गलती तो हो ही गई थी और उसके लिए किसी को दोष भी नहीं दे सकते थे, क्योंकि कोई मतलब ही नहीं था ना उसका। किसी को दोष देने से होता क्या? तो भाई साहब यहाँ पर जब अकाउंट जब वो एप्लीकेशन सॉरी स्पेलिंग जब गलत हुई C H E R I तो उससे बात की सी ए से, उसने तो गोलमाल कर दिया। नहीं नहीं साहब, ये तो ऐसा है, वैसा है, यूँ है, वो है, ऐसा कुछ नहीं होता है। और अब जब ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन में एक शादी बीच में आई थी प्रतीक भाई की, तो बैंक अकाउंट में भी एक शादी बीच में आई। कौन सी शादी? मुकेश गुप्ता जी की शादी। वहाँ भी हम गए, वो लगभग अगस्त महीने में मेरे ख्याल में थी, मुझे डेट ठीक से याद नहीं है, अगस्त या सितंबर इन्हीं दिनों के आसपास रही होगी। और एक अजीब इत्तेफाक है कि हमारे दोनों ही बड़े भाई, मतलब प्रतीक भाई तो चलो हमारे छोटे हैं, मुकेश जी हमारे बड़े भाई, दोनों ही साथियों का विवाह 2018 में हुआ और दोनों ही साथी जब से अपने नई ज़िम्मेदारी में आए हैं, उसके बाद से वो आरसी के साथ सक्रिय नहीं रह पाए। ये एक अजीब इत्तेफाक है। तो खैर जो है वो है, क्या कर सकते हैं। बहरहाल तो मुकेश गुप्ता जी की शादी में जब हमको जाना था, वही वापस अजमेर से मैं और अर्पण जी चले और वहाँ पर फिर हमने उस दिन साइन वाइन का काम पूरा कर लिया था बैंक अकाउंट के लिए और अकाउंट लगभग नवंबर में जाकर के हमारा तैयार हुआ दोस्तों। नवंबर में अकाउंट की सारी प्रक्रियाएँ हो पाई, बहुत टाइम लगा, बहुत इस बीच में एक बार मैं छः सितंबर को जयपुर फिर गया था, तब भी कुछ साइन बाकी रह गए थे, वो भी किए। तो वो किसी और संगठन के सिलसिले में आ, कुछ बात बात करने के चक्कर में। तो तब भी निखिल जी थे एयू में, बड़ा अच्छा उन्होंने सहयोग दिया। हालाँकि निखिल जी ने काफ़ी काम किया भी, काफ़ी मतलब एयू में अकाउंट खुलवाने के बाद आ, ऐसी कोई नौबत नहीं आई कि उसकी ज़रूरत अजमेर में कुछ पड़े। उसके बाद में मतलब उसका भी ज़्यादा उपयोग हम लोग कर नहीं पाए। उसमें कुछ अलग तरह की दुश्वारियाँ थी। बार बार हर काम के लिए जयपुर फ़ोन करो, जयपुर जाओ, और जो चेक दिया, अब बड़ी उसमें शरद भाई का एड्रेस, उनके घर पे कोई लेटर आया, वो वहाँ से वापस लौट गया, उन लोगों को, घर वालों को शायद पता नहीं था या पता नहीं जो भी वजह रही। उसके बाद में अकाउंट को फ्रीज़ कर दिया गया। एक बार अकाउंट को उन्होंने पता नहीं कोई लेटर भेजना था तो वो पूरा अकाउंट ही बंद कर दिया हमारा। फिर पीयूष भाई से हमने रिक्वेस्ट की, पीयूष भाई ने अपने एफर्ट्स लगाए और अपना जो भी उनका रुतबा था उसका प्रयोग करके विद इन टू डेज़ उन्होंने नया अकाउंट खुलवा दिया विद न्यू अकाउंट नंबर और न्यू चेकबुक। ये सारी कहानियाँ बड़ी ऐसी हुई ना कि बहुत दुखी हुआ मन। मतलब एयू वालों का पता नहीं कोई प्रोसेस था कि इस पर साइन करके भेजिए और कोई लेटर भेजा था उन्होंने और वो शरद भाई के वहाँ से लौट गया। लौट गया तो उन्होंने अकाउंट ही बंद कर दिया, पूरा अकाउंट क्लोज कर दिया। और हमारे पास कुछ वो वही बात है, recording club के पास कोई अमाउंट वमाउंट तो होता नहीं था, तो वो अकाउंट भी बंद हो गया। फिर लेकिन पीयूष भाई से रिक्वेस्ट की, शिकायत की, पीयूष भाई ने उसको खुलवा दिया। हालाँकि आज तक वो अकाउंट तो चल रहा है, लेकिन आज की तारीख में भी वो अकाउंट फ्रीज है। वो सब भी अलग कहानियाँ हैं यार दोस्तों, कितनी कहानी सुनाऊं मैं आपको, मतलब बड़ा दुखी होता है मन। बहरहाल वो सब बीता हुआ कल है वो, लेकिन अकाउंट पारस चैरिटेबल ट्रस्ट के नाम से, C H E R I T A B L E charitable के नाम से आज भी ए you bank में जयपुर में वो अकाउंट खुला हुआ है। और उसकी एक अलग कहानी है, वो फिर कभी सुनाऊँगा, अभी तो मेरा बिल्कुल मन नहीं है दोस्तों सुनाने का। कुछ और घटनाओं पे बात करेंगे। आज अनमोल भाई का जन्मदिन है, तो अनमोल भाई को बहुत बहुत मुबारक। युवा बालक है ये हमारे टीम का, अच्छा लड़का है, बहुत होनहार, बहुत होशियार, तो खूब तरक्की करें, खूब आ, आ, जो है वो समाज में अपना एक अलग स्थान हासिल करें। यही दुआ करते हैं हम अनमोल के लिए। और ऐसे जब भी किसी का जन्मदिन या कुछ होगा तो हम कहानी में उसकी चर्चा ज़रूर करेंगे, अगर उस दिन कहानी होगी तो। पिछले दिनों दोस्तों बहुत सारी घटनाएँ हुई, कन्वेंशन हो गया पांचवा, गुजरात में तीसरा राज्य बना गुजरात, recording club का ऐप लॉन्च हो गया, ऐप आप लोगों ने देखा होगा। प्रतियोगिताएँ समाप्त हुई, प्रतियोगिताओं के पुरस्कार दे दिए गए, सब कुछ हुआ। मधुबन की तरफ से अभी पुरस्कार दिए जाने बाकी हैं, वो भी प्रक्रिया अधीन है, चल रहे हैं। और आप लोग ऐप इंस्टॉल कीजिए, ऐप इस्तेमाल कीजिए, ऐप पर अपनी राय रखिए, कमेंट कीजिए, और ऐप में क्या कमियाँ हैं, क्या खामियाँ हैं, क्या खूबियाँ हैं, अगर बताएँगे तो अच्छा लगेगा। और इसी महीने 31 दिसंबर से पहले पहले ऐप का अपडेटेड वर्जन भी आने वाला है। ये बातें मैं रिपीट करता रहूँगा, आप लोग सुनते रहेंगे, हो सकता है बोर भी हो जाए, लेकिन क्या करें, कहानी को आगे बढ़ाना है और इसीलिए कोशिश करेंगे कि समय-समय पर आप सबके बीच में आना है। देखते हैं कब तक कितना जल्दी आ पाते हैं। तो ये जो एक ट्रस्ट का पूरा जो वाकया हुआ, बहुत उम्मीद थी मुझे, पारस जी के बारे में भी मैंने जिक्र किया है, उनके नाम पर ही चलाने के, लेकिन कई सारी तकनीकी समस्याएँ थी। Recording Club नाम प्रचलित हो गया और आपने recording Club को पारस चैरिटेबल ट्रस्ट के अंडर में ले लिया, वो सारी टेक्निकली बड़ी दिक्कतें आ रही थी उसमें, तो बड़ा मुश्किल हो गया आगे के लिए काम कर पाना।
Recording to stop. 17 16.
लेकिन सोचा अच्छा था, हुआ अच्छा नहीं, बस दुख इस बात का है। सोचा बहुत अच्छा था, अब इसमें कई लेवल पे जिन लोगों को फ्रंट फुट पर काम करना था वो पता नहीं कहाँ छुप गए, और जो फ्रंट फुट पर काम करने को तैयार थे वो इवन आप सोचिए दोस्तों, इस अकाउंट और इस ट्रस्ट के चक्कर में मैं और अर्पण जी दोनों ही टोटली ब्लाइंड, हम अकेले अकेले कई बार मतलब अजमेर से जयपुर गए और बड़ी हमारे साथ रिस्क भी रहती थी, लेकिन फिर भी जाते थे, करते थे काम। तो क्या करें, कभी-कभी एक आध बार कभी भानु भी हो गए साथ में, एक आध बार कभी योगेश जी हो गए, लेकिन अक्सर मेरा और अर्पण जी का आना जाना लगा रहता था। कभी कोई हादसा भी हो सकता था, कभी कोई दिक्कत भी आ सकती थी, लेकिन फिर भी बिना सोचे समझे हम लोग विश्वास में बस चलते गए, चलते गए, चलते गए, लेकिन वो सब गड़बड़ हो गया कुल मिला करके मामला। तो ये सब परिस्थितियाँ रहती हैं। फिर आपको तो पता ही है 2018 बहुत ही घटनाओं से बड़ भरा हुआ साल था। तो और देखते हैं कौन-कौन सी घटनाएँ हुई होंगी इस दौरान।
करेंगे कुछ और घटनाओं का ज़िक्र। मुझे लगता है कि रविवारीय परिचर्चा पर शायद बातचीत नहीं हुई हो तो कल कहानी में मतलब आगे जब भी कहानी आएगी तो रविवार ये परिचर्चा पर एक बार चर्चा करेंगे, उसके बाद कुछ और बातों पर, फिर कुछ और आगे दौरे भी आएँगे, वो भी आप सबके साथ साझा करेंगे। मिलते हैं फिर कहानी के अगले भाग में। आज के लिए इतना ही। ऐप को ज़रूर इंस्टॉल कीजिएगा, recording club के नाम से आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। फ़िलहाल ये एंड्रॉयड यूज़र्स के लिए ही है ऐप। धन्यवाद।
Recording 202. Stop.